नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है तीन अप्रैल, दिन सोमवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। आज से दसवीं क्लास के लिए स्क्रूटनी प्रोसेस शुरू। बाढ़ से राहत दिलाने के लिए राज्य सरकार आठ योजनाओं पर कर रही काम। Ramnavami में हुए बिहार हिंसा पर सीएम ने बुलाई हाई लेवल मीटिंग। महिला सम्मान बचत योजना की हुई शुरुआत, सात दशमलव पांच फीसदी तक मिल रहा सालाना ब्याज। राजस्थान रॉयल्स ने सनराइजर्स हैदराबाद को बहत्तर रन से हराया। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की पच्चीस बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। IRCTC में एक सौ छिहत्तर Tourism और Hospitality Monitors की भर्ती। भारत सरकार के रेल मंत्रालय के अधीन सार्वजनिक क्षेत्र की company Indian Railway Catering and Tourism Corporation Limited विभिन्न जोन में Tourism Monitors और Hospitality Monitors के पदों पर भर्ती के लिए अलग-अलग भर्ती अधिसूचनाएं जारी की गई है। निगम द्वारा जारी इन भर्ती अधिसूचना के मुताबिक दोनों ही पदों की कुल एक सौ छिहत्तर रिक्तियों पर भर्ती के लिए वॉक इन इंटरव्यू का आयोजन अलग-अलग तारीखों पर किया जाना है। आवेदन के इच्छुक व योग्य उम्मीदवार निगम की आधिकारिक website I R C T C dot com पर भर्ती सेक्शन में एक्टिव लिंक से इन भर्ती अधिसूचनाओं को डाउनलोड कर सकते हैं। आवेदन हेतु एप्लीकेशन फॉर्म अधिसूचना में ही दिया गया है। उम्मीदवारों को इस फॉर्म को पूरी तरह से भरकर और मांगे गए डॉक्यूमेंट्स को संलग्न करते हुए सीधे वॉक इन इंटरव्यू के लिए उपस्थित होना होगा। जोन के अनुसार इंटरव्यू की तिथि और स्थान अलग-अलग है, जिन्हें उम्मीदवार संबंधित भर्ती अधिसूचना में देख सकते हैं। IRCTC द्वारा जारी अधिसूचना के मुताबिक विभिन्न जोन में Tourism Monitors और Hospitality Monitors के पदों के लिए विभिन्न शैक्षणिक योग्यता निर्धारित की गई है। आज से दसवीं क्लास के लिए स्क्रूटनी प्रोसेस शुरू। अगर आप भी अपने बिहार बोर्ड दसवीं परीक्षा दो हज़ार तेईस के रिजल्ट से संतुष्ट नहीं है या फिर आपको अपने रिजल्ट में किसी प्रकार की कोई गड़बड़ी लगती है तो बता दें कि आज से बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की ओर से स्क्रूटनी और रिवॉल्यूशन के लिए आवेदन की शुरुआत कर दी गई है। इसके लिए आवेदन करने के लिए विद्यार्थियों को बिहार बोर्ड की official website Bihar board online dot Bihar dot G O V dot in पर जाकर आवेदन करना होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आज से सप्लीमेंट्री एग्जाम को भी भरने की शुरुआत कर दी जाएगी। मालूम हो कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की ओर से बिहार बोर्ड दसवीं का रिजल्ट इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस को जारी किया गया था, जिसमें सोलह लाख दस हजार छह सौ संतावन छात्र छात्राओं में तेरह लाख पाँच हजार दो सौ तीन विद्यार्थी पास हुए हैं। Bihari Birthday Special में आज हम बात करेंगे H C Verma के बारे में। हरीश चंद्र वर्मा का जन्म आज ही के दिन उन्नीस सौ बावन में हुआ था। यह एक भारतीय प्रायोगिक भौतिकी विज्ञान और उन्नीस सौ चौरानवे से भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान कानपुर के प्रोफेसर एमरिटस हैं। उनके शोध का क्षेत्र परमाणु भौतिकी है। उन्होंने स्नातक, स्नातक और स्कूली पाठ्य पुस्तकें लिखी हैं। उनकी सबसे लोकप्रिय कृति कॉन्सेप्ट ऑफ फिजिक्स है, जो दो खंडों वाली किताब है। उन्होंने भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान कानपुर के परिसर के पास रहने वाले आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के बच्चों के सामाजिक उत्थान के लिए डाल्टनगंज सोपान जैसी कुछ पहलों की सह स्थापना की है। उनकी वेबसाइट के अनुसार वह वर्तमान में विज्ञान का अध्ययन करने वाले स्नातक छात्रों के लिए इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, मैग्नेटोस्टैटिक्स और इलेक्ट्रोडायनेमिक्स के बारे में एक किताब पर काम कर रहे हैं। उन्हें बिहार राज्य सरकार द्वारा मौलाना अबुल कलाम आजाद शिक्षा पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। इसके साथ ही इन्हें दो हज़ार इक्कीस में पद्मश्री से भी सम्मानित किया जा चुका है।
बाढ़ से राहत दिलाने के लिए राज्य सरकार आठ योजनाओं पर कर रही काम। बिहार के सीमांचल में हर साल बाढ़ की वजह से लोगों को कई परेशानियों का सामना करना पड़ता है। वहीं अब लोगों को इन परेशानियों से बचाने के लिए बिहार सरकार की ओर से purnea जिले में कुल आठ योजनाओं पर काम किया जा रहा है। जल संसाधन मंत्री संजय कुमार झा के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार सीमांचल क्षेत्र के चार जिले purnea, अररिया, katihar एवं kishanganj में बाढ़ अवधि में होने वाले कटाव का संज्ञान लेते हुए जल संसाधन विभाग के वरीय अभियंताओं द्वारा गठित टीम ने दो बार कटाव स्थलों का सड़क मार्ग एवं नदी मार्ग से सघन निरीक्षण किया है, जिसे पंद्रह मई दो हज़ार तेईस के पूर्व पूरा किए जाने का लक्ष्य रखा गया है। वहीं बाढ़ कटाव की समस्या से निजात मिल सके इसलिए गाद की सफाई आदि के लिए संबंधित विभाग के अधिकारियों को निर्देश भी दिए गए हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बाढ़ एवं कटाव से सुरक्षा के लिए purnea में आठ, अररिया जिले में आठ, kishanganj में इक्कीस और katihar जिले में नौ योजनाओं पर काम किया जा रहा है। Ganga में लुप्त मछलियों की बढ़ेगी आबादी। रिवर रैचिंग योजना के तहत Ganga में लुप्त हो रही मछलियों को आबाद करने की तैयारी की जा रही है। बता दें कि इसके लिए बक्सर से लेकर कहलगांव तक में बह रही Ganga की पहचान रही मछलियों की प्रजाति को बढ़ाई जाएगी। इस योजना के अंतर्गत डॉल्फिन मछलियों की भी संख्या में बढ़ोतरी होगी, जिससे प्रवासी पक्षियों का आवागमन भी बढ़ेगा और साथ ही मछुआरे की आर्थिक स्थिति में भी समृद्धि होगी और जल की गुणवत्ता में सुधार आएगा। जिला मत्स्य पदाधिकारी कृष्ण कन्हैया के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार मछलियों की घटती जनसंख्या से निपटने के लिए सिर्फ कृषि शोध संस्थानों के परामर्श पर national fisheries development board Hyderabad के माध्यम से प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के तहत इस कार्यक्रम में बिहार को भी शामिल किया गया है। इसके पहले चरण में भागलपुर में सुल्तानगंज में योजना के तहत कतरा मछली की ब्रीडिंग कराई गई है। वहीं इस साल हिलसा मछली की ब्रीडिंग कराने की तैयारी की जा रही है। Ramnavami हिंसा पर हुई कार्रवाई की संयुक्त रूप से मुख्य सचिव ने दी जानकारी। बिहार पुलिस और प्रशासन बिहार शरीफ और सासाराम में हुए हिंसा को लेकर अभी अलर्ट मोड में है। Ramnavami में हुए इस हिंसा के बाद मुख्यमंत्री द्वारा हाई लेवल मीटिंग बुलाई गई थी, जिसके बाद प्रशासन एक्शन में आ गया है। बता दें कि हिंसा को लेकर बता दें कि हिंसा को लेकर जो कार्रवाई की गई है उसकी जानकारी मुख्य सचिव आमिर सुबहानी और डीजीपी आर एस भट्टी द्वारा संयुक्त रूप से दी गई है। आमिर सुबहानी द्वारा बताया गया कि हर वर्ष के मुकाबले इस वर्ष Ramnavami के अवसर पर अधिक तैयारी की गई थी। त्योहार के एक हफ्ते पहले से ही प्रशासनिक पदाधिकारी द्वारा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बैठक भी की गई थी। उनके तरफ से इस बात की भी जानकारी दी गई कि दो शहरों को छोड़कर हर जगह हालात शांतिपूर्ण बने थे। साथ ही सभी उन्होंने यह भी बताया कि पदाधिकारियों द्वारा भी बेहतर काम किया गया। बिहारी पर्यटन में आज हम बात करेंगे सोखो देवरा आश्रम के बारे में। जिला मुख्यालय से लगभग 55 किलोमीटर की दूरी पर स्थित सोखो देवरा गांव बहुत ही सुंदर है। सेखो और देवरा नामक दो टोलाओं के संयोजन से सेखो देवरा गांव का निर्माण किया जाता है। गांव में सर्वोदय आश्रम, जिसे उन्नीस सौ बावन में जयप्रकाश नारायण ने स्थापित किया था, आश्रम से 500 मीटर की दूरी पर स्थित जंगल के बीच एक चट्टान जेपी द्वारा ज्ञात चट्टान के रूप में बनाया गया था। उन्नीस सौ बयालीस के आजादी के आंदोलन के दौरान हजारीबाग जेल से पलायन प्रसिद्ध नेता और क्रांतिकारी जयप्रकाश नारायण इन चट्टानों के पास छिपे रहे थे। यह पर्यटन स्थल nawada, patna, गया, कोलकाता के साथ सड़क से जुड़ा हुआ है। यह स्थान कादरीगंज, nawada एवं रोह से होते हुए nawada जिला मुख्यालय से 55 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। saharsa से राइस मिल में आग लगने से हुआ लाखों का नुकसान। saharsa के जय भवानी राइस मिल में आग लगने की घटना सामने आई है। जहां राइस मिल में रखे चावल और धान जलकर राख हो गए। अचानक से लगी आग को देखकर आसपास के इलाके में अफरा तफरी का माहौल बन गया था। आग लगने की क्या वजह थी, इस बात का पता अभी तक नहीं चल पाया है, लेकिन शॉर्ट सर्किट से आग लगने का अंदाजा लगाया जा रहा है। बता दें कि इस घटना में लाखों का नुकसान बताया जा रहा है। आग लगने के बाद मौजूद लोगों द्वारा तुरंत फायर ब्रिगेड को सूचना दी गई। मौके पर ही फायर ब्रिगेड द्वारा बड़ी मशक्कत से आग पर काबू पाया गया। मिली जानकारी के अनुसार पुलिस आगे की जांच पड़ताल में जुटी हुई है। इस दिन से बिहार के इन क्षेत्रों में बंद हो जाएंगे डीजल से संचालित होने वाले वाहन। patna नगर निगम तथा दानापुर, खगौल और फुलवारी शरीफ के सीमा क्षेत्रों में जो सिटी बसें डीजल से परिचालित होती है, उनके परिचालन पर 30 सितंबर 2023 के मध्य रात्रि से रोक लगा दिया जाएगा। बता दें कि फैसला बिहार में बढ़ रही खतरनाक प्रदूषण के कारण लिया गया है। परिवहन विभाग के द्वारा इस मामले को लेकर अधिसूचना भी जारी कर दिया गया है। बता दें कि शहरी क्षेत्र के वायु गुणवत्ता में सुधार लाने के लिए जितनी भी डीजल बसें इन क्षेत्रों में संचालित हो रही हैं, उन सभी बसों को सीएनजी में कन्वर्ट करने पर वाहन स्वामियों को राज्य सरकार द्वारा वित्तीय सहायता प्रदान किया जाएगा। बता दें कि वित्तीय सहायता राज्य सरकार द्वारा बिहार स्वच्छ ईंधन चालित योजना के तहत दिया जाना है, जो तत्काल प्रभाव से लागू की जाएगी। मिली जानकारी के अनुसार इकतीस जुलाई वर्ष 2024 तक इस योजना की कार्यान्वयन अवधि रहेगी। महिला सम्मान बचत योजना की हुई शुरुआत, सात दशमलव पाँच फीसदी तक मिल रहा सालाना ब्याज। महिलाओं को आर्थिक रूप से मजबूत करने के लिए केंद्र सरकार द्वारा महिला सम्मान बचत पत्र योजना की शुरुआत की गई है। बता दें कि महिलाएं सालाना दो लाख रुपए तक महिला सम्मान बचत पत्र में इस योजना के तहत जमा कर पाएंगे। इस योजना में दो साल तक निवेश किया जा सकता है। यहाँ महिलाओं को सात दशमलव पाँच फीसदी के दर से हर वर्ष ब्याज भी मिलेगा। मिली जानकारी के अनुसार तीन अप्रैल यानी आज से पोस्ट ऑफिस में यह खाता खोला जा रहा है। बता दें कि इकतीस मार्च वर्ष दो हज़ार पच्चीस तक ही इस स्कीम की मान्यता रहेगी। देवेंद्र शर्मा, जो कि संचार मंत्रालय डाक के सहायक निदेशक है, उनके द्वारा इस संबंध में पत्र भी जारी कर दिया गया है। Ramnavami में हुए बिहार हिंसा पर सीएम ने बुलाई high level meeting. Nitish Kumar द्वारा बिहार के कई हिस्सों में हुए हिंसा को लेकर हाई लेवल मीटिंग बुलाई गई। बता दें कि मुख्यमंत्री द्वारा सासाराम और बिहार शरीफ में हुई घटनाओं की समीक्षा की गई। साथ ही साथ उन्होंने मुख्य सचिव और डीजीपी को इस मामले को लेकर कठोर कार्रवाई करने का निर्देश भी दिया। वहीं अधिकारियों को अलर्ट रहने की बात भी कही गई। बता दें कि Ramnavami में निकले जुलूस के दौरान बिहार शरीफ और सासाराम के कुछ क्षेत्रों में उपद्रवियों द्वारा हिंसा की खबरें सामने आई थी, जहां कुछ लोगों की इस दौरान मृत्यु भी हो गई थी। पांच लाख रुपए की अनुग्रह राशि इन मृतकों के परिजनों को देने की घोषणा भी मुख्यमंत्री द्वारा की गई है।
VTR में इको Tourism को बढ़ावा देने के लिए तैयारी शुरू। वाल्मीकि नगर वन क्षेत्र के बाद अब विज्ञान प्रशासन मंगूराहा वन क्षेत्र में इको Tourism को बढ़ावा देने के लिए तैयारियों में जुट गई है। बता दें कि यहां होने वाले टूरिस्ट कॉम्प्लेक्स का निर्माण अत्याधुनिक सुविधाओं के साथ तीन एकड़ भूमि पर किया जाएगा। वहीं इसके निर्माण को लेकर भूमि की कमी न हो, इसके लिए VTR प्रशासन की ओर से वन प्रमंडल पदाधिकारी सह उपनिदेशक प्रद्युमन गौरव जिलाधिकारी कुंदन कुमार को पत्र भेज दिया गया है। मालूम हो कि यहाँ आने वाले सैलानियों के लिए चार प्रवेश द्वार का निर्माण किया जाएगा और साथ ही उनके ठहरने के लिए बेहतर सुविधा भी मुहैया कराई जाएगी ताकि यहाँ पर सैलानियों की संख्या में बढ़ोतरी हो। जदयू के नीरज ने Amit shah से डॉक्टर श्रीकृष्ण सिंह को भारत रत्न देने की की मांग। Amit shah के बिहार दौरे पर सियासत पूरी तरह से गरमाया हुआ है। बता दें कि कर्फ्यू के कारण उनके सासाराम का दौरा रद्द हो गया था, लेकिन अब यह कार्यक्रम nawada में हो चुका है। उनके इस कार्यक्रम को लेकर जदयू के मुख्य प्रवक्ता और विधान पार्षद नीरज का बयान सामने आया है। उन्होंने कहा कि patna में सहजानंद सरस्वती के कार्यक्रम में शामिल हुए थे, लेकिन सहजानंद सरस्वती को लेकर कोई घोषणा नहीं हुई, लेकिन अब वे अपना कार्यक्रम nawada में करने जा रहे हैं, जो कि डॉक्टर श्रीकृष्ण सिंह की जन्मस्थली है। उनके इस जन्मस्थली को मुख्यमंत्री द्वारा विकसित किया गया है। आप nawada में कार्यक्रम करने जा रहे हैं तो हमें उम्मीद है कि आप दिल से और हिम्मत के साथ डॉक्टर श्रीकृष्ण सिंह को भारत रत्न देने की घोषणा करेंगे। मनरेगा के अंतर्गत रोजगार देने में बिहार सबसे आगे। मनरेगा आयुक्त राहुल कुमार के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार मनरेगा के अंतर्गत लक्ष्य के विरुद्ध रोजगार देने में देश में पहला स्थान बिहार का है। बता दें कि बिहार में पिछले वित्तीय वर्ष 2022 से 23 में पूरे देश में सबसे ज्यादा तेईस दशमलव एक एक करोड़ रोजगार दिया गया है। मालूम हो कि इस वर्ष राज्य में उन्नीस दशमलव बत्तीस प्रतिशत मानव दिवस के सृजन एस सी एस टी परिवारों द्वारा किया गया है, जो वित्तीय वर्ष 2021 से 22 में तेरह दशमलव इकतालीस प्रतिशत से छह प्रतिशत अधिक है। बिहार राज्य में एनएमएमएस का आंकड़ा अट्ठासी दशमलव इक्यावन प्रतिशत है, जो राष्ट्रीय औसत छियासी दशमलव नौ एक प्रतिशत से अधिक है। बिहार में गर्मी को लेकर अलर्ट जारी। बिहार के मौसम में पिछले कुछ दिनों से लगातार बदलाव देखने को मिल रहा है। इसी बीच भारतीय मौसम विज्ञान विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार अप्रैल के महीने में लू कभी भी दस्तक दे सकती है, जो कि सामान्य से अधिक समय तक रह सकता है। इसके साथ ही मौसम विज्ञानियों द्वारा जारी बुलेटिन के अनुसार अप्रैल में अधिकतम तापमान सामान्य से अधिक रहेगा, वहीं न्यूनतम तापमान सामान्य रहने की संभावना है। आपको बता दें कि मौसम के मिजाज में तेजी से बदलाव के साथ तापमान में उतार चढ़ाव जारी है। वहीं दूसरी ओर लगातार बदलते मौसम के साथ बारिश और ओलावृष्टि की संभावना से किसानों की मुश्किलें भी बढ़ गई हैं। patna में अब रात के 11 बजे तक भारी वाहनों पर रहेगी नो एंट्री। patna में अब रात के 11 बजे तक अब भारी वाहनों के प्रवेश पर रोक रहेगी। बता दें कि पहले यह समय सीमा रात के 10 बजे तक थी, जिसे बढ़ाकर अब 11 बजे तक कर दिया गया है। मिली जानकारी के अनुसार इसका प्रस्ताव ट्रैफिक पुलिस द्वारा किया गया है। जिला प्रशासन द्वारा अभी इसे मंजूरी नहीं मिली है, लेकिन मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार जल्द ही इस पर मंजूरी मिलने की उम्मीद बताई गई है। बताते चले कि हाल ही में हुए दुर्घटनाओं और patna वासियों के परेशानी को देखते हुए patna के डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह ने बाहरी वाहनों के नो एंट्री की समय सीमा को बढ़ाने संबंधी आदेश निर्गत किया था।
यूपी में काबा से प्रसिद्ध गायिका का एक और गाना आया सामने। लोक गायिका नेहा सिंह राठौर यूपी में काबा गाने को लेकर लोगों के बीच काफी चर्चा में आई थी। अब एक बार फिर से लोक गायिका का नया गाना सामने आया है, जिसकी चर्चा हर कोई कर रहा। दरअसल इस गाने के जरिए नेहा सिंह राठौर ने केंद्र सरकार और अदानी पर जमकर निशाना साधा है। बता दें, गाने में लोक गायिका ने अदानी पर तंज कसते हुए कहा है कि अरे कुल धन अडनिया के पास जा रहल बा, साहेब जी काहे विकास हो रहल बा, यारी दोस्तों में देशवा के नाश हो रहल बा। इस गाने को लेकर लोग सोशल मीडिया पर जमकर रिएक्ट कर रहे हैं। कुछ लोग कमेंट सेक्शन में खुद का ख्याल रखने की सलाह दे रहे हैं। तो नेहा का यूं सरकार पर सवाल खड़े करने का अंदाज कुछ लोगों को काफी पसंद आ रहा है। बिहार के nawada में गरजे Amit shah. इन दिनों केंद्रीय गृह मंत्री Amit shah दो दिवसीय बिहार दौरे पर है। इसी के तहत बीते दिन उन्होंने बिहार के nawada में जनसभा को संबोधित करते हुए राज्य में कानून व्यवस्था की स्थिति को लेकर नीतीश कुमार की सरकार पर जमकर हमला बोला। उन्होंने तंज कसते हुए कहा कि प्रधानमंत्री की कुर्सी अभी खाली नहीं है। वहीं लालू यादव गलतफहमी में है कि तेजस्वी यादव सीएम बनेंगे, क्योंकि नीतीश कुमार तेजस्वी यादव को कभी सीएम नहीं बनने देंगे। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार के मंत्री भाजपा का दरवाजा खटखटा रहे हैं, लेकिन दरवाजा उनके लिए हमेशा के लिए बंद हो चुका है। बिहार में एक बार फिर से जंगल राज का आगमन हो चुका है। इसके साथ ही उन्होंने दावा करते हुए कहा कि लोकसभा चुनाव के बाद नीतीश सरकार खुद ही गिर जाएगी। वहीं भाजपा के द्वारा उन लोगों को उल्टा लटकाकर सीधा किया जाएगा जो दंगा फसाद करते हैं। बिहार की आवश्यकता को पूरी करने में विफल है राज्य सरकार, प्रशांत किशोर। बिहार में बेरोजगारी और पलायन को रणनीतिकार प्रशांत किशोर ने मुख्य समस्या बताया है। अपनी बातों को आगे बढ़ाते हुए उन्होंने कहा कि अब तक राज्य सरकार द्वारा इसे लेकर अभी तक कोई ठोस उपाय नहीं किया गया है। उन्होंने कहा कि बिहार में करीब पैच उन्होंने कहा कि बिहार में गरीब के साथ साथ सुखी संपन्न लोग भी पलायन कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ कुछ नहीं रहने के कारण पढ़ाई और नौकरी की तैयारी के लिए बाहर जाना उनकी मजबूरी बन चुकी है। इन्हीं वजह से अधिकांश गाँव में युवक नहीं है और वे बिहार से बाहर है। उन्होंने कहा कि बिहार की आवश्यकता को पूरा करने के लिए राज्य सरकार पूरी तरह से विफल है। किसानों की समस्या बताते हुए उन्होंने कहा कि किसानों को अच्छी सिंचाई की सुविधा उपलब्ध नहीं है, तो कई किसान को उनकी फसलों का समर्थन मूल्य नहीं मिल पा रहा है, तो कहीं गन्ने के किसान चीनी मिलों पर निर्भर है। और एक तरफ जहां अधिकांश चीनी मिलें भी बंद है और जो चीनी मिलें चल रही हैं वे भी उन किसानों का शोषण कर रही हैं। आज होगी विपक्षी दलों की एक और बैठक। आज यानी कि सोमवार को डीएमके प्रमुख और तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एमके स्टालिन के द्वारा कांग्रेस समेत 20 विपक्षी दलों के नेताओं की एक बैठक बुलाई है। मीडिया रिपोर्ट की माने तो इस बैठक में कुछ नेता ऑनलाइन माध्यम से हिस्सा लेंगे, तो वहीं राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने बैठक में शामिल होने के लिए हामी भर दिया है। वहीं कुछ राज्यों के मुख्यमंत्रियों ने अपने अपने प्रतिनिधियों को भेजने का फैसला लिया है, जिसमें पश्चिम बंगाल की सीएम ममता बनर्जी, तेलंगाना के सीएम केसीआर और दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल शामिल है। इसके अलावा आज होने वाले इस बैठक में राजद के तेजस्वी यादव, सपा के अखिलेश यादव, एनसी के फारूक अब्दुल्ला, सीपीएम के सीताराम येचुरी और सीपीआई के डी राजा भाग लेंगे। वहीं बीजद के सस्मित पात्रा, वाईएसआर आर के सुरेश, एनसीपी और शिवसेना भी इस बैठक में हिस्सा ले सकते हैं। बता दें कि इस बैठक को लेकर अब तक एजेंडे को पूरी तरह से साफ नहीं किया गया है, लेकिन डीएमके के द्वारा मीडिया को दिए बयान में कहा गया है कि बैठक किसी राजनीतिक मंशा से नहीं की जा रही है। राजस्थान रॉयल्स ने सनराइजर्स हैदराबाद को बहत्तर रनों से हराया। इकतीस मार्च से शुरू हुए आईपीएल 2023 के सोलहवें सीजन का चौथा मैच राजस्थान रॉयल्स और सनराइजर्स हैदराबाद के बीच खेला गया। इस मुकाबले में सनराइजर्स के कप्तान भुवनेश्वर कुमार के द्वारा टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला लिया गया। वहीं राजस्थान ने पहले बैटिंग करते हुए हैदराबाद के सामने 203 रन का बड़ा लक्ष्य रखा। इसके जवाब में हैदराबाद की टीम ने 20 ओवर में 8 विकेट के नुकसान पर केवल एक सौ अड़तीस रन बना पाई और इसी के साथ सनराइजर्स हैदराबाद को राजस्थान रॉयल्स से कुल बहत्तर रनों से हार का सामना करना पड़ा। भारत के इतिहास में आज की तारीख है बेहद खास। राकेश शर्मा उन्नीस सौ चौरासी में रूस के अंतरिक्ष यान सोयूज टी ग्यारह से अंतरिक्ष पर जाने वाले प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री बने। भारत ने पहला वैश्विक दूरसंचार उपग्रह इनसैट एक ई प्रक्षेपण उन्नीस सौ निन्यानवे में किया। मेधा पाटकर को दो हज़ार आठ में राष्ट्रीय क्रांतिवीर अवार्ड दो हज़ार आठ से नवाजा गया। कोलकाता के ईडन गार्डन्स मैदान पर दो हज़ार सोलह में वेस्टइंडीज ने इंग्लैंड को हराकर आईसीसी ट्वेंटी ट्वेंटी विश्व कप को जीता। उत्तराखंड की राजधानी देहरादून के वन अनुसंधान संस्थान में दो हज़ार सत्रह को उन्नीसवां राष्ट्रमंडल वानिकी सम्मेलन शुरू हुआ। सन दो हज़ार सात में नई दिल्ली में चौदहवां सार्क सम्मेलन शुरू हुआ। स्वतंत्रता सेनानी एवं समाज सुधारक कमला देवी चट्टोपाध्याय का उन्नीस सौ तीन में जन्म हुआ। भारत की मशहूर अभिनेत्री जया प्रदा का उन्नीस सौ बासठ में जन्म हुआ। मशहूर गायक हरिहरन का उन्नीस सौ पचपन में जन्म हुआ। भारत में मराठा साम्राज्य की नींव रखने वाले छत्रपति शिवाजी महाराज की सोलह सौ अस्सी में रायगढ़ में मृत्यु हुई। वायरल में आज हम बात करेंगे दसवीं कक्षा की बोर्ड परीक्षा के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे दसवीं कक्षा की बोर्ड परीक्षा के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी के तहत यह दावा किया जा रहा है कि दसवीं कक्षा की बोर्ड परीक्षाएं खत्म की जाएंगी। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि यह दावा फर्जी है। नई शिक्षा नीति में दसवीं कक्षा की बोर्ड परीक्षाएं खत्म करने का कोई प्रावधान नहीं है। कृपया ऐसे भ्रामक संदेश फॉरवर्ड न करें। भरी हुई गूगल ड्राइव पर चुटकियों में सर्च कर पाएंगे कोई भी फोल्डर या फाइल। गूगल ने अपनी गूगल वर्कस्पेस अपडेट ब्लॉग पर घोषणा की है कि उसने सर्च चिप्स नामक एक फीचर रोल आउट किया है, जिसकी घोषणा उसने पिछले महीने गूगल ड्राइव के लिए की थी। गूगल ने पहले भी इस फीचर के बारे में बताया था। उस टाइम गूगल ने कहा था कि आने वाले कुछ टाइम में इस फीचर को यूजर्स के लिए रोल आउट करेगा। अब करीब एक माह के बाद कंपनी ने इस फीचर को सभी के लिए जारी करना शुरू कर दिया है। सर्च चिप्स फीचर यूजर्स को उन फाइल्स को फिल्टर करने की सुविधा देगा जिन्हें वे भरी हुई गूगल ड्राइव में ढूंढना चाहते हैं। यूजर्स फाइल को अब फाइल टाइप, ऑनर और लास्ट अपडेट डेट जैसे विभिन्न क्राइटेरिया से खोज सकते हैं। इस फीचर का काम यूजर्स के लिए प्लेटफॉर्म पर फाइल सर्चिंग को तेज और आसान बनाना है।
दूसरी शादी की अफवाह पर बादशाह ने तोड़ी चुप्पी। पिछले कुछ दिनों से सिंगर रैपर बादशाह को लेकर यह खबरें सामने आ रही थी कि वह दूसरी शादी करने वाले हैं, लेकिन इस बात में कितनी सच्चाई है, इस बात का खुलासा खुद बादशाह के द्वारा अब कर दिया गया है। दरअसल बीते दिन रविवार दोपहर रैपर बादशाह के द्वारा अपने इंस्टाग्राम पर अपनी शादी की खबरों पर चुप्पी तोड़ते हुए एक पोस्ट शेयर कर सब कुछ क्लियर कर दिया है। उन्होंने लिखा, डियर मीडिया, मैं आपसे विनती करता हूँ, लेकिन यह बहुत ही बचकानी हरकत है, मैं शादी नहीं करने वाला। जो भी आपको यह खबर दे रहा है उसे बेहतर मसाला ढूंढने की जरूरत है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बादशाह तो ने 2015 में जैस्मीन से शादी की थी, लेकिन उनकी शादी लंबी नहीं चल सकी और 2019 में दोनों अलग हो गए, जिसके बाद बादशाह ने अब तक दूसरी शादी नहीं की है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवालों का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है उन्नू गोलू कुमार, कुश कुमार यादव, मनमोहन कुमार चौधरी, मृत्युंजय कुमार, मोहम्मद सकीर हुसैन, रेणु देवी, अभिषेक राज, कविता कुमारी, देवानंद देव, अनवर करीम खान, जहांगीर आलम, मुनीता कुमारी, वेद प्रकाश सिंह, रंजीत कुमार झा, उमेश ऋषिदेव। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार प्रदूषण रोकने के लिए सरकार की ओर से क्या-क्या कदम उठाए जाने चाहिए? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।